हे दोस्तों नमस्कार, मैं आपका दोस्त इंजीनियर कुमार मनीष स्वागत करता हूं आपके यूट्यूब चैनल Job India में। प्यारे दोस्तों, अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो। स्वास्थ्य विभाग भर्ती 2022। दोस्तों स्वास्थ्य विभाग में एक साथ चार परमानेंट भर्ती लेकर आ चुका हूं। जी हां दोस्तों, लगभग 50 प्लस वैकेंसी यहां पे निकाली गई है। Staff nurse, medical officer, senior medical officer, nursing lecturer की यहां पे वैकेंसी अलग अलग विभाग में दोस्तों निकाली गई है। जैसे देखिए दोस्तों, एम्स भोपाल में सीनियर मेडिकल ऑफिसर की यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई है। और दोस्तों मेडिकल ऑफिसर के 35 पदों के लिए बीडीएस पास कर सकते हैं आवेदन। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए त्रिपुरा में मेडिकल ऑफिसर की वैकेंसी है। एम्स गोरखपुर में नर्सिंग लेक्चरर के दोस्तों 23 पदों पर भर्ती है। और यहाँ पे चौथा आप लोग देखिए, नर्स बनने के लिए करे ऑफलाइन आवेदन Indian Institute of Foreign Trade. जी हाँ दोस्तों, ज़बरदस्त भर्ती है Indian Institute of Foreign Trade से यहाँ पे दो रिक्त पदों पर नर्स के लिए वैकेंसी निकाली गई है। तो अलग अलग एक साथ दोस्तों चार परमानेंट भर्ती लेकर आ चुका हूँ। इसमें दोस्तों आपको सारी जानकारी देंगे कि क्वालिफिकेशन क्या होगी, कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है, ऑफिशियल वेबसाइट का जो लिंक है उसकी भी इंफॉर्मेशन इस न्यूज़ के माध्यम से दोस्तों दी जाएगी। तो इन चारों की भर्ती दोस्तों आ चुकी है, ऑनलाइन भी स्टार्ट हो चुका है। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो अभी दोस्तों सबसे पहले आप लोग देखिए AIIMS Bhopal senior medical officer के जो यहाँ पे वैकेंसी खाली है, इसमें दोस्तों बता दें तो यहाँ पे आप लोग देखिए All India Institute of Medical Science Bhopal ने सीनियर मेडिकल ऑफिसर के रिक्त पदों पर भर्ती के लिए योग्य उम्मीदवारों से आवेदन मांगे हैं। इन पदों पर देखिए आवेदन करने के इच्छुक उम्मीदवार 3 मार्च 2022 तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो लास्ट डेट दोस्तों इसकी बढ़ गई है और अभी आप लोग जो हैं 3 मार्च 2022 तक दोस्तों फॉर्म को अप्लाई करोगे। उम्मीदवारों ने एमसीआई से मान्यता प्राप्त संस्थान से एमबीबीएस एमडी की डिग्री हासिल की हो तो आप लोग अप्लाई करोगे। बाकी आयु सीमा की इंफॉर्मेशन यहाँ पे दी गई है। आयु सीमा समान वर्ग के उम्मीदवारों की आयु सीमा 35 साल से अधिक नहीं होनी चाहिए, जबकि आरक्षित वर्ग के उम्मीदवारों को सरकारी नियमानुसार जैसे कि ओबीसी वालों को 3 वर्ष की छूट मिलेगी और दोस्तों एससी एसटी वालों को छूट मिलेगी। तो चयनित चयनित उम्मीदवारों को 1 लाख रुपए प्रति माह वेतन दिया जाएगा। 1 लाख रुपए महीने यहाँ पे दोस्तों सैलरी है। आयु सीमा के बारे में हमने आपको बता दिया, क्वालिफिकेशन के बारे में बता दिया है। और एम्स भोपाल में सीनियर मेडिकल ऑफिसर की यहाँ पे दोस्तों वैकेंसी है। कैसे करें आवेदन, तो यहाँ पे देखिए वेबसाइट दिया गया है एम्स भोपाल का। इस वेबसाइट पर जाने के बाद जो है 3 मार्च तक अप्लाई कर सकते हो। चयन प्रक्रिया की बात करें तो दोस्तों इन पदों के लिए योग्य उम्मीदवारों का चयन इंटरव्यू के आधार पर किया जाएगा।
आगे देखिए दोस्तों, एम्स गोरखपुर में लेक्चरर सहित तेईस पदों पर अवसर। अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान गोरखपुर ने लेक्चरर, नर्सिंग लेक्चरर सहित तेईस रिक्त पदों पर भर्ती के लिए योग्य उम्मीदवारों से आवेदन मांगे हैं। इन पदों पर काम करने के इच्छुक उम्मीदवार निर्धारित प्रारूप के माध्यम से इक्कीस मार्च 2022 तक ऑफलाइन आवेदन जमा कर सकते हैं। शैक्षिक योग्यता की बात करें तो bscnursing या पीजी की डिग्री हासिल की हो तो आप लोग अप्लाई करोगे। क्वालिफिकेशन भी चाहिए, जिसकी जानकारी वेबसाइट पर दी गई है, आप लोग देख लेना। आयु सीमा की बात की गई है, समान वर्ग के लिए छप्पन वर्ष रखी गई है, बाकी ओबीसी वालों को तीन वर्ष की छूट मिलेगी और एससी एसटी वालों को पाँच वर्ष की छूट मिलने वाली है। वेतन देखिए यहाँ पे लेवल टेन के अंतर्गत और लेवल थर्टीन के अंतर्गत सैलरी दी जाएगी। कैसे करें आवेदन, तो इच्छुक उम्मीदवार आवेदन पत्र के साथ सभी आवश्यक दस्तावेज इस पत्र पर भेज दें, इस पते पर भेज दें। भर्ती प्रकोष्ठ, अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान गोरखपुर, कुनराघाट, गोरखपुर, उत्तर प्रदेश। पिन कोड दिया गया है two seven three double zero eight. योग्य योग्य उम्मीदवारों का चयन इंटरव्यू के आधार पर किया जाएगा। बाकी इसकी जानकारी हमने एक स्पेशल वीडियो में बना रखी है, Job India पर है, जाके देख लेना। बाकी इसका ऑनलाइन शुरू है इक्कीस मार्च तक ऑफलाइन फॉर्म अप्लाई करोगे। नर्सिंग लेक्चर की वैकेंसी है, bscnursing भी यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई करेंगे। आगे देखिए नंबर थर्ड यहाँ पे देखोगे तो नर्स बनने के लिए करें ऑफलाइन आवेदन। 16 मार्च 2022 तक ऑफलाइन आवेदन कर सकते हो। Indian Institute of Foreign Trade ने नर्स के दो रिक्त पदों पर भर्ती के लिए योग्य उम्मीदवारों से आवेदन मांगे हैं। इन पदों पर काम करने के इच्छुक उम्मीदवार 16 मार्च 2022 तक ऑफलाइन आवेदन कर सकते हैं। शैक्षिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवारों ने मान्यता प्राप्त संस्थान से bscnursing की डिग्री हासिल को हासिल की हो तो आप लोग फॉर्म को अप्लाई करोगे। इसमें देखिए कोई प्रॉब्लम दोस्तों नहीं होगा। बाकी अन्य इन्फॉर्मेशन आपको वेबसाइट पर मिल जाएगी। यहाँ पे देखिए आई I F T की वेबसाइट है, आई I F T की दोस्तों वेबसाइट है, आप लोग एक बार जाके चेक कर लेना। यह तीसरी नोटिफिकेशन है दोस्तों, सभी परमानेंट भर्ती है, ऑल इंडिया भर्ती है, दूसरे स्टेट वाले भी फॉर्म को अप्लाई करेंगे। और आयु सीमा की बात करें तो समान वर्ग के उम्मीदवारों की आयु सीमा जो है पचपन साल से अधिक नहीं होनी चाहिए, जबकि आरक्षित वर्ग को सरकारी नियमानुसार आयु सीमा में छोड़ दी जाएगी। यानी कि इसकी जो आयु सीमा है समान वर्ग के लिए पचपन साल रखी गई है, बाकी ओबीसी वालों को तीन वर्ष की छूट मिलेगी और दोस्तों एससी और एसटी वालों को पाँच वर्ष की छूट यहाँ पे मिलने वाली है। चयनित उम्मीदवारों को बाईस हज़ार रुपये प्रति माह वेतन दिया जाएगा। कैसे करें आवेदन, तो आवेदन पत्र के साथ है सभी आवश्यक दस्तावेज आखिरी तिथि से पहले इस पते पर भेज दें। श्री नीलोय कुमार मुखर्जी, अनुभाग प्रभारी, स्थापना अनुभाग, भारतीय विदेश व्यापार संस्थान। तो दोस्तों भारतीय विदेश व्यापार संस्थान से दो वैकेंसी है और ये एड्रेस भी है कि भारतीय विदेश व्यापार संस्थान, प्लॉट संख्या पंद्रह तिरासी, Madurdaha Madurdaha Chaubaga road, Kolkata seven double zero one zero seven, ये दोस्तों पिन कोड है। बाकी एड्रेस हमने आपको बता दिया है। योग्य उम्मीदवारों का चयन लिखित परीक्षा तथा इंटरव्यू के आधार पर किया जाएगा। तो दोस्तों यह भर्ती कहाँ से निकाली गई है? भारतीय विदेश व्यापार संस्थान से निकाली गई है और 23 पदों पर नर्सिंग लेक्चरर की वैकेंसी है, एम्स गोरखपुर से निकाली गई है और सीनियर मेडिकल ऑफिसर की दोस्तों AIIMS Bhopal से भर्ती निकाली गई है। चलिए दोस्तों लास्ट यहाँ पे देखते हैं। लास्ट यहाँ पे देखिए मेडिकल ऑफिसर के 35 पदों के लिए बीडीएस पास कर सकते हैं आवेदन। ये दोस्तों मेडिकल ऑफिसर में देखिए 35 पदों पर वैकेंसी है। त्रिपुरा पब्लिक सर्विस कमीशन ने मेडिकल ऑफिसर डेंटल के 35 रिक्त पदों पर भर्ती के लिए आवेदन मांगे हैं। इन पदों पर काम करने के इच्छुक उम्मीदवार ऑफिशियल वेबसाइट के जरिए 31 मार्च 2022 तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। शैक्षिक योग्यता की बात करें तो बीडीएस की डिग्री हासिल की हो तो अप्लाई करोगे। आयु सीमा समान वर्ग के लिए 40 वर्ष रखी गई है और आवेदन शुल्क चार सौ रुपये यहाँ पे रखी गई है। वेतनमान की बात करें तो चयनित उम्मीदवारों को पंद्रह हज़ार छः सौ से लेकर उनतालीस हज़ार सौ रुपये दिए जाएंगे, लेकिन सैलरी यहाँ पे दोस्तों लगभग आपको फोर्टी फाइव थाउजेंड मिलने वाली है, क्योंकि मेडिकल ऑफिसर की वैकेंसी है तो मेडिकल ऑफिसर की सैलरी बहुत ही अच्छी होती है। फोर्टी फाइव, एक minute, forty five, forty five thousand यहाँ पे दोस्तों इसकी सैलरी होगी। क्लियर है ना। इसके बाद दोस्तों आगे देखिए तो कैसे करें आवेदन, तो यहाँ पे वेबसाइट दिया गया है त्रिपुरा का। त्रिपुरा का दोस्तों वेबसाइट है T P S C dot Tripura dot government dot in के माध्यम से आखिरी तारीख से पहले ऑनलाइन मोड में आवेदन कर सकते हो। चयन प्रक्रिया चयन लिखित परीक्षा तथा इंटरव्यू के आधार पर किया जाएगा। उम्मीदवारों को परीक्षा हॉल के अंदर कोट, पुल ओवर तथा जैकेट पहनकर आने की परमिशन नहीं दी जाएगी। तो दोस्तों हमने आपको इस वीडियो में न्यूज के माध्यम से चार बड़ी भर्ती की जानकारी दी है। ये सभी दोस्तों परमानेंट है, अच्छी वैकेंसी है, सैलरी भी काफ़ी अच्छी है, ऑनलाइन शुरू भी हो चुका है। सारी जानकारी हमने दोस्तों आपको इस वीडियो में दे दी है, तो फॉर्म को जरूर अप्लाई करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।